नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सितंबर 2023 के उत्तराखण्ड करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले ukpsc और uksssc के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के डैश के रहने वाले राजेश भंडारी को वायुसेना में उप प्रमुख बनाया गया है। तो राजेश भंडारी इनको वायुसेना का उप प्रमुख बनाया गया है। ये उत्तराखंड के किस जिले से संबंधित है? इस प्रश्न का सही जवाब है ये है टिहरी गढ़वाल जनपद से संबंधित। मूल रूप से टिहरी गढ़वाल के राजेश भंडारी को हाल ही में इंडियन एयर फोर्स भारतीय वायुसेना का उप प्रमुख बनाया गया है। राजेश भंडारी की बात करें तो 1990 में ये एयरफोर्स में कमीशन हुए थे और 1 फरवरी 2022 को एयर कमोडोर के पद पर इनका प्रमोशन हुआ था। अभी जो है इनको वायुसेना का उप प्रमुख बनाया गया है और ये उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जनपद से संबंधित है। इससे पहले देखिए जनरल बिपिन रावत जो कि पहले और इससे पूर्व सीडीएस थे भारत के, वो भी उत्तराखंड से संबंधित थे। उनका संबंध था पौड़ी गढ़वाल जनपद से। और वर्तमान सीडीएस अनिल चौहान जी भी उत्तराखंड के पौड़ी जनपद से संबंधित हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के अवसर पर राज्य के किस गांव को देश के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार प्रदान किया गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए सरमोली। तो देखिए पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? हम यहाँ पर बात करें राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की, तो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को। और 27 सितंबर को ही उत्तराखंड के सरमोली गांव, ये जो गांव स्थित है, ये आप इमेज में देख सकते हैं, ये गांव स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। इसको जो है एक अवार्ड मिला है और ये अवार्ड है सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का अवार्ड। तो ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए इसको कि उत्तराखंड का जो सरमोली गांव है इसको राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2023 में और ये गांव जो है पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में दिसंबर माह में आयोजित होने वाली ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की टैगलाइन क्या है? देखिए दिसंबर में उत्तराखंड में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होगा और इसके लिए देखिए लोगो और इसका जो टैगलाइन है ये सरकार ने जारी किया है सितंबर 2023 में। तो इसका सही जवाब है option number A, peace to prosperity. Peace to prosperity जो है ये 2023 में उत्तराखंड में होने वाले ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की थीम है और या इस कह सकते हैं इसकी टैगलाइन है। ठीक है, और इसका लोगो भी जो है सरकार ने कुछ इस प्रकार का लॉन्च किया है। ये देखिए पुष्कर सिंह धामी, और यहाँ पर ये लोगो और इसकी थीम लॉन्च करते हुए। तो थीम आपको याद रखनी है पीस टू प्रॉस्पेरिटी। और 2023 में दिसंबर मंथ में उत्तराखंड में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट आयोजित किया जाएगा, जिसके लिए 2.5 लाख करोड़ निवेश का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है, 24 सितंबर 2023 को राज्य के किस मेले को राजकीय मेला घोषित किया गया?
ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इस प्रकार का क्वेश्चन एक बार ukpsc पूछ चुका है। तो 24 सितंबर 2023 को उत्तराखंड के नंदा देवी मेले को राजकीय मेला घोषित किया गया। देखिए 2022 में जागड़ा मेले को राजकीय मेला घोषित किया गया था, जो कि जौनसार बावर में लगता है। इसके बाद देखिए बगवाल मेला जो कि चंपावत में लगता है, इसको भी राजकीय मेला 2022 में घोषित किया गया था। अब यहाँ पर देखिए 24 सितंबर 2023 को नंदा देवी मेला ये नैनीताल जनपद में लगता है, ठीक है, नैनीताल, तो इसको भी जो है राजकीय मेला घोषित किया गया है। और ये जो है उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज, इन्होंने इसकी घोषणा की, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है, 5 सितंबर 2023 को राज्य के कितने शिक्षकों को शैलेश मटियानी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार, ये पूरा नाम है इसका, और इसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं इसी साल के करंट अफेयर के क्वेश्चन में। जब इसकी अनाउंसमेंट हुई थी, जब इसकी घोषणा हुई थी कि इतने लोगों को दिया जाएगा, तो ये पुरस्कार जो है 5 सितंबर शिक्षक दिवस के अवसर पर दिया जाता है। और इस साल ये पुरस्कार दिया गया है 17 शिक्षकों को। कितने टीचर को दिया गया है? 17 टीचर्स को, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि शैलेश मटियानी पुरस्कार किससे संबंधित है, तो आपको याद रखना है शैलेश मटियानी पुरस्कार शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले टीचर्स से संबंधित है, उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। इसकी शुरुआत होती है 2009 से, ठीक है, 2009 से पुरस्कार शैलेश मटियानी जो कि एक राइटर थे, उनके नाम पर ही ये पुरस्कार दिया जाता है। अगर धनराशि की बात करें तो पहले 10,000 रुपये इसमें होती थी, अब इसको बढ़ाकर कर दिया गया है 21,000 रुपये, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पर देखिए 2009 में इसकी शुरुआत हुई थी शैलेश मटियानी पुरस्कार की, और शैलेश मटियानी पुरस्कार जो है कुमाऊं की महान साहित्यकार शैलेश मटियानी के नाम पर इसको दिया जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में राज्य सरकार ने किस देश की कंपनी पोमा के साथ राज्य में रोपवे केबल कार निर्माण के लिए 2000 करोड़ रुपए का एमओयू साइन किया है? तो देखिए राज्य सरकार ने फ्रांस की कंपनी, फ्रांस की कंपनी है पोमा के साथ देखिए केबल कार निर्माण के लिए, रोपवे और केबल कार निर्माण के लिए 2000 करोड़ का एमओयू साइन किया है। देखिए हमने आपको बताया था कि ग्लोबल इन्वेस्टर समिट ये जो है दिसंबर 2023 में उत्तराखंड में आयोजित होगा देहरादून में, और इसमें देखिए बहुत सारे देश विदेश के इन्वेस्टर जो हैं इसमें शामिल होंगे, इसमें जो है पार्टिसिपेट करेंगे। और इस समिट से पहले देखिए उत्तराखंड सरकार द्वारा एक रोड शो भी आयोजित किया गया था लंदन में, और 2000 करोड़ का एक एमओयू साइन जो है यहाँ पर फ्रांस की कंपनी पोमा के साथ सरकार ने किया है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में प्रथम बार भौगोलिक संकेतांक जीआई महोत्सव का आयोजन कब किया जाएगा? तो उत्तराखंड में होने जा रहा है पहला जीआई महोत्सव, और इसका आयोजन किया जाएगा 17 से 21 नवंबर तक, ठीक है। तो 17 से 21 नवंबर के बीच में उत्तराखंड में पहला भौगोलिक संकेतांक महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसमें देखिए 18 उत्पादों को जीआई टैग प्रदान किया जाएगा। उत्तराखंड जो है देश में जीआई बोर्ड का गठन करने वाला पहला राज्य है, ये भी आपको याद होना चाहिए। बढ़ते आगे, नेक्स्ट है आत्मा के स्वर पुस्तक निम्न में से किसके अभिभाषणों का संकलन, अभिभाषणों के संकलन पर आधारित है? आत्मा का स्वर ये एक पुस्तक है जिसका हाल ही में विमोचन किया गया था मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा, और ये जो है उत्तराखंड के वर्तमान में राज्यपाल lieutenant general Gurmeet Singh, option number A इसका सही जवाब है, लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। इनके अभिभाषणों का, इन्होंने जो दीक्षांत समारोह में या कहीं और जो है भाषण दिए है उनका एक संकलन है जिसका नाम है आत्मा के स्वर। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना 2.0 में राज्य के कौन से जनपद शामिल किए गए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों। बी यानी कि चंपावत और पिथौरागढ़, इन दोनों जनपदों को हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना 2.0 में शामिल किया गया है। ये केंद्र सरकार की योजना है और इस योजना का उद्देश्य है पर्यटन की गतिविधियों को बढ़ावा देना। इस योजना के पहले चरण में चंपावत के एबट माउंट, कोलीडेक झील, चाय बगान, चूका और जिला मुख्यालय स्थित राजमुंगा किले को शामिल किया जाएगा। तो ये दोनों जनपद आपको याद रखना है, इनको स्वदेश दर्शन योजना 2.0 में शामिल किया गया है, चंपावत और पिथौरागढ़। नेक्स्ट है, हाल ही में राज्य के शहरी विकास मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने राज्य के पहले पॉलीथीन कचरा बैंक का उद्घाटन किया। तो कहां पर किया है ये क्वेश्चन है। तो पहला पॉलीथीन कचरा बैंक ये आप इमेज में देख सकते हैं, इसका उद्घाटन किया गया है देहरादून में। यहाँ पर तीन पॉलीथीन कचरा बैंक जो है खोले गए हैं। तो राज्य का पहला पॉलीथीन कचरा बैंक, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया है, किस जिले में किया गया है? तो देहरादून जनपद में किया गया है। और यहाँ पर तीन पॉलीथीन कचरा बैंक खोले गए हैं, जिसमें से दो देहरादून के गढ़ी कैंट में और तीसरा खोला गया है प्रेम नगर में। अब ये है क्या कचरा बैंक? तो यह देश का पहला ऐसा बैंक है जो घरों, सड़कों से जो गंदगी है उसको साफ करेगा, साथ ही आमदनी का माध्यम भी बनेगा। इस बैंक से पॉलीथीन एकत्र कर आगे भेजा जाएगा, जिससे टाइल्स, बोर्ड, गमले आदि सजावटी सामान बनाए जाएंगे। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति द्वारा राज्य के कितने लोगों को संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार से सम्मानित किया गया, अमृत पुरस्कार प्रदान किए गए? तो देखिए ये अवार्ड भी पुराने अवार्ड हैं। हमने पहले बात की थी संगीत नाटक अकादमी अवार्ड के बारे में, जो पहले दो लोगों को दिया गया था, दीवान सिंह बजेली और नरेंद्र सिंह नेगी को। उसके बाद फिर तीन लोगों को और दिया गया था, टोटल पांच लोगों को ये अवार्ड दिया गया था दो हज़ार आप 22 और 23 में, ठीक है। लेकिन इसी के साथ और अवार्ड भी दिए गए थे, जैसे एक अवार्ड था उसमें संगीत नाटक अकादमी अमृत अवार्ड, ठीक है। तो ये देखिए जो वयोवृद्ध कलाकार हैं उनको दिया जाता है और ये अवार्ड की घोषणा पहले हो चुकी थी, लेकिन इसका सेरेमनी नहीं होता, ये अवार्ड प्रदान नहीं किए गए थे। तो ये चार लोगों को देखिए इस बार दिया गया है और इस पर हम पहले डिस्कस कर चुके हैं किन किन लोगों को दिया गया है। फिर से हम बात कर लेते हैं। देखिए भैरव दत्त तिवारी 79 ईयर के हैं, जगदीश ढोंडियाल जिनको लोक संगीत एवं नृत्य अमृत अवार्ड दिया गया है, और नारायण सिंह बिष्ट और जुगल किशोर पेटशाली इनको दिया गया है उत्तराखंड की प्रदर्शन कला के समग्र योगदान के लिए अमृत अवार्ड। तो चार अमृत अवार्ड प्रदान किए गए हैं। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज़ादी की अमृत महोत्सव के तहत 75 साल से अधिक उम्र के चौरासी कलाकारों को यह अवार्ड प्रदान किया गया है। तो चार लोगों को दिया गया है संगीत नाटक अकादमी अमृत अवार्ड, ठीक है। एक और अवार्ड होता है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड, जो कि पांच लोगों को दिया गया था, पहले दो लोग को फिर तीन लोग को, वो अलग अवार्ड है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे धनिया के पौधे की नई किस्म जिसका है नाम है G S one triple nine विकसित करने के लिए पादप जीनोम संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राज्य के वो कौन से व्यक्ति हैं जिनको यह अवार्ड दिया गया है? अवार्ड का नाम है पादप जीनोम संरक्षण पुरस्कार और ये अवार्ड दिया गया है एप्पल मैन। एप्पल मैन किसे कहा जाता है? Gopal Singh Upreti. Option number D इसका सही जवाब है। गोपाल सिंह उप्रेती को G S one nine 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 जो कि एक धनिया की किस्म है, धनिया का जो पौधा होता है उसकी एक किस्म है, इसको विकसित करने के लिए एक अवार्ड दिया गया जिसका नाम है पादप जीनोम संरक्षण पुरस्कार। देखिए गोपाल दत्त उप्रेती के बारे में आपने सुना होगा, अल्मोड़ा जनपद के रहने वाले हैं। इन्होंने देखिए धनिया का एक आ, सात फीट ऊंचा पौधा उगाया था जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है, जो कि Guinness book of world record में उसको दर्ज किया गया था। और साथ ही देखिए इनको एप्पल मैन के नाम से भी जाना जाता है और कृषि के क्षेत्र में इनको काफ़ी और उपलब्धियां भी प्राप्त हो चुकी हैं, काफ़ी ज़्यादा अवार्ड दिए जा चुके हैं। इस बार इनको पादप जीनोम संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब देखिए कुछ और अवार्ड की बात कर लेते हैं। उत्तराखंड के विकास के लक्ष्य में सहयोग वाली सत्रह संस्थाओं को सम्मान। तो इस साल उत्तराखंड ने जो है एसडीजी अचीवर अवार्ड प्रदान किए हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीवर अवार्ड, और ये दिए गए हैं सत्रह संस्थाओं को, ठीक है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मत्स्य आखिर प्रतियोगिता, ये जो है इस बार 2023 में आयोजित की गई थी चंपावत के चूका क्षेत्र में, ठीक है। और ये इससे पहले भी आयोजित होती रही है, लेकिन इस बार जो है कहाँ पर 27 सितंबर को चंपावत में तीन दिवसीय मत्स्य आखेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है उत्तराखंड के 117 मदरसों में लागू होगा एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम, ये भी करंट में चर्चा में था। तो उत्तराखंड में 117 मदरसों में एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू होगा, जहां पर संस्कृत से भी पढ़ाया जाएगा। इसके बाद देखिए विनीता जगदीश चौधरी को मिला उत्तराखंड विज्ञान शिक्षा प्रसार सम्मान। तो आपको याद रखना है विनीता जगदीश चौधरी को उत्तराखंड विज्ञान शिक्षा प्रसार सम्मान से सम्मानित किया गया है। ये सम्मान जो है धन सिंह रावत उत्तराखंड के शिक्षा मंत्री और यूसेक के निर्देशक अनिल रावत ने जो है प्रदान किया।
आगे देखिए सितंबर माह में कुछ और करंट अफेयर हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए सारे समूह एक साथ अम्ब्रेला जैसा अम्ब्रेला ब्रांड बेचेंगे उत्पाद। सारे समूह यहाँ पर स्वयं सहायता समूह की बात हो रही है। तो अम्ब्रेला ब्रांड देखिए मार्केटिंग का टर्म्स है, जो उत्तराखंड के स्वयं सहायता समूह द्वारा उत्पादित ब्रांड है, जैसे आपका दूध का ब्रांड है, जूस का ब्रांड है, शहद का ब्रांड है, क्राफ्ट है, इनको देखिए अभी तक अलग अलग नाम से बेचा जा रहा है। तो अम्ब्रेला ब्रांडिंग से क्या होगा कि ये जो है एक ही अम्ब्रेला के नीचे आ जाएंगे और एक इनको ब्रांड का नाम मिल जाएगा, ठीक है, तो उसी ब्रांड से इनको बेचा जाएगा। तो इसके लिए जो है उत्तराखंड सरकार ने डिसाइड किया है, इनको जो है एक ब्रांड के नाम से बेचा जाएगा और उस ब्रांड का नाम जो है जल्दी सरकार अनाउंस करेगी और उसका लोगो भी जो है जल्दी तैयार किया जाएगा, ठीक है। और ब्रांड का नाम देखिए लोगो हिमालय की थीम पर आधारित होगा, ऐसा जो है सरकार का कहना है। अब देखिए ऐसा करने का उद्देश्य क्या है, तो ऐसा करने का उद्देश्य होता है गुणवत्ता को बढ़ाना और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी पहचान को, जो उत्तराखंड के उत्पाद हैं उनकी पहचान को बढ़ाना है। नेक्स्ट है अल्मोड़ा से बागेश्वर तक बनेगा राज्य का सबसे लंबा साइकिलिंग ट्रैक। तो अल्मोड़ा से बागेश्वर के बीच में जो साइकिलिंग ट्रैक बनेगा ये कोसी नदी के किनारे किनारे बनेगा, ठीक है। तो ये भी करंट न्यूज़ है सितंबर 2023 की। नेक्स्ट देखिए शोभाराम शर्मा और अनिल स्वामी को विद्यासागर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। विद्यासागर अवार्ड का पूरा नाम है विद्यासागर नौटियाल अवार्ड। विद्यासागर नौटियाल की स्मृति में अवार्ड दिया जाता है। शोभाराम शर्मा और अनिल स्वामी को सामाजिक क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए 2023 में अवार्ड प्रदान किया गया। तो ये थे उत्तराखण्ड करंट अफेयर के क्वेश्चन सितंबर माह के। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.